Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में PRACTICE SET 10 को आज हम कंप्लीट करेंगे। इससे पहले मैं PRACTICE SET 9 तक का जो वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है, तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो। प्लेलिस्ट हमारी UPSSSC PET MATH के नाम से वहाँ पर सेव है। ओके, आने वाला ये आपका PET EXAM हो जो आपका अक्टूबर में 16 या 15 तारीख को होने वाला है, या फिर नेक्स्ट आपके अदर एग्जाम जो पेट के होंगे, या फिर UPSSSC से लेकर जो भी आपके एग्जाम होंगे, तो बिलीव करिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा ये मैथ की जो सीरीज़ हम कर रहे हैं PRACTICE SET. ओके, अगर पेट के अलावा अगर ये टॉपिक आपके अदर किसी भी एग्जाम में रहते हैं तो बिलीव करिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा ये सीरीज़। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। तो दोस्तों उससे पहले अगर आप चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर करिएगा। ओके, तो आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट दोस्तों हमने लिया है किससे, रेशियो से। ओके, यदि two A is equal to three B is equal to four C हो तो आपको A ratio B ratio C का वैल्यू आपको बताना है। ओके, नाउ इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे जरा आप अच्छी तरीके से इसको समझ लीजिए। जो आपको गिवन वैल्यूज़ हैं इनको आप किसके इक्वल रखोगे, के के। Four C is equal to ये three B is equal to two A. Okay, मैंने जो गिवन पार्ट था उसको मैंने लिख लिया और इसको किसके इक्वल लेके चलेंगे, के के। ओके, वन बाई वन हर एक पार्ट को के के इक्वल लेके चलना है। अगर मैं two A is equal to four K के साथ लेके चलता हूँ, पहले मैं फोर सी को सॉल्व कर देता हूँ, four C is equal to K, तो आपका जो के का वैल्यू आएगा दोस्तों आपका आएगा K by four. Okay, and similar आपको हर एक पार्ट की वैल्यू आपको निकाल लेनी है। जब आप three V is equal to K लेके चलोगे तो आपको मिलेगा three V is equal to K लेके चलोगे तो आपको मिलेगा वी का value K by three. Okay, similar C का जैसे हमने निकाला तो उसी तरीके से हमने यहाँ पे वी का निकाल लिया, एंड सिमिलर आप ए का भी आप निकाल सकते हो। Two A is equal to अगर हम के लेके चलेंगे तो मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ दोस्तों, ओके, के is equal to आपका आएगा के बाई टू। ओके, यहाँ तक I hope आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अब चलते हैं रेशियो पे, जो आपसे रेशियो पूछे गए वन बाई वन सबकी वैल्यू यहाँ रख दीजिए। ए आपने निकाला हुआ के रेशियो टू एंड we निकाला है आपने K by four, sorry K by three, and C आपका है K by four. Okay, same ratio होते हैं, जो भी कॉमन नंबर्स होते हैं वो रेशियो में से हट जाते हैं, तो आप यहाँ से के को यहाँ से आउट कर दीजिए, तो आप लिखोगे one by two ratio one by three ratio one by four. Okay, अब अपने ऑप्शंस को देखिए, जो ऑप्शन में जो रेशियो आपके फ्रैक्शन में नहीं आ रहे हैं, बाकी सारे प्रॉपर वैल्यूज़ में आपके जो रेशियो गिवन है। तो क्या करते हैं हम, डिनोमिनेटर्स जो होते हैं उन सबका एलसीएम लेते हैं। इन सबका जो एलसीएम है वो कितना आएगा, ट्वेल्व। टू सिक्स और फोर का जो एलसीएम आएगा ट्वेल्व आएगा। तो आपको करना क्या, हर एक पार्ट में आपको ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर देना है। तो आप लिखोगे इसको twelve upon six, twelve upon two sorry, ratio का sign, and twelve upon three रेशियो का sign and twelve upon four ratio का sign. Okay, I hope clear होगा। क्या करते हैं हम, डिनोमिनेटर का एलसीएम ले लिया, एलसीएम लेने के बाद जो भी एलसीएम आएगा, एलसीएम इनका आएगा निकल के ट्वेल्व, ट्वेल्व का ऊपर हमने मल्टीप्लाई कर दिया। अब वन बाई वन इनको आप कट कर लीजिए, टू से सिक्स टाइम कट होगा रेशियो, टू से थ्री से ये फोर टाइम कट होगा, फोर से आपका ये थ्री टाइम कट होगा। ओके, जो आपका रेशियो आया निकल के six ratio four ratio three. अब अपना ऑप्शन चेक कर लो, जो आपका रेशियो दोस्तों करेक्ट होगा यहाँ पे option number C. I hope आपको समझ आ गया होगा। अगर कोई भी डाउट है तो इस वीडियो को आप दोबारा से प्ले करके देख सकते हो। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू हमने परसेंटेज से लिया है। ओके, आपके सिलेबस को देखने के बाद ही आपको ये वीडियो प्रोवाइड की जा रही है। ओके, तो सेकंड क्वेश्चन आपका है एक्स का एक्स परसेंट थर्टी सिक्स है, एक्स का एक्स परसेंट का के प्लेस में मल्टीप्लाई का साइन आता है और एक्स परसेंट कितना दे रखा है, एक्स का एक्स परसेंट आपको दे रखा है थर्टी सिक्स। ओके, और आपको एक्स की वैल्यू बतानी है। तो क्या करेंगे, पहले हम क्या करेंगे, परसेंटेज का साइन रिमूव करेंगे। ओके, परसेंटेज का साइन रिमूव करने के लिए हम डिवाइड किससे करते हैं, हंड्रेड से। I hope आप सभी लोगों को इतना तो पता ही होगा। अब क्या करना है, एक्स का एक्स में मल्टीप्लाई करिए, क्या हो जाएगा x square. Okay, is equal to hundred का थर्टी सिक्स के साथ करोगे तो आपका आएगा thirty six hundred. X square का जो वैल्यू वो आपका आएगा thirty six hundred. I hope अब आपको यहाँ से अपना आंसर दिख ही गया होगा। स्क्वायर हटाने के बाद सामने वाले नंबर पे जो हम क्या लगाते हैं, स्क्वायर रूट। जब आप इसका रूट सॉल्व करोगे तो आपको ये सिक्सटी का स्क्वायर हो गया। ओके, सिक्सटी मल्टीप्लाई सिक्सटी। ओके, इतना टाइम मुझे आपको समझाने में लग रहा है। ओके, आपको इतनी कैलकुलेशन वहाँ करनी ही नहीं है, डायरेक्ट आप थर्टी सिक्स हंड्रेड के बाद अपना टिक आंसर कर सकते हो, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर वी सही हो गया। तो चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड आपका दोस्तों हमने लिया है एवरेज से। लास्ट ईयर जो आपका पेट का एग्जाम हुआ था, दोनों शिफ्ट में आपके एवरेज के क्वेश्चन पूछे गए थे और मेरी कोशिश यही रही है हर एक सेट में डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स का जो आपके जो एवरेज के क्वेश्चन है वो आपको प्रोवाइड किए जाएँ। तो ये क्वेश्चन आपका थर्ड इन सबसे अलग है जितने आपकी आपके PRACTICE SET हुए हैं। तो क्वेश्चन है आपका तीस परिणामों का जो औसत है वो बीस है तथा दूसरे बीस परिणामों का जो औसत है वो तीस है। सभी परिणामों का औसत बताना है कितना होगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, जितने भी हमने क्वेश्चन किए सबसे पहले हम क्या निकालते हैं, परिणामों यानी कि नंबर्स का हम क्या निकालते हैं, योग निकालते हैं। तो तीस परिणामों का जो औसत है वो कितना, बीस है। तो तीस परिणामों का योग कितना आएगा, तो आप लिखोगे तीस परिणामों का योग। ओके, तीस परिणामों का योग कैसे लिखते हैं, औसत मल्टीप्लाई नंबर्स, कितने नंबर्स हैं वो आपके, औसत कितना था बीस थे और नंबर्स कितने थे तीस। तो तीस परिणामों का जो औसत है वो आपका आ गया six hundred. Okay, and similar आप दूसरे बीस परिणामों का भी औसत ऐसे ही आप निकाल लीजिए योग करके। तो यहाँ पे मैंने वो लाइन लिख दी है। तो बीस परिणामों का औसत कितना था तीस, परिणाम मल्टीप्लाई औसत, तो इनका भी जो योग आएगा बीस परिणामों का वो भी आपका छः सौ आ रहा है। इसने क्या पूछा था, सभी परिणाम बताओ। तो सारे परिणाम कितने हो गए, तीस ऊपर थे, बीस आपके ये रहे, तो कितना हो गया पचास, यानी कि फिफ्टीन परिणामों का योग कितना आएगा वो निकाल लीजिए। तो टोटल जो आपके परिणाम थे वो कितने बने, फिफ्टी। तो फिफ्टी परिणामों का जो योग आएगा वो आएगा six hundred plus six hundred is equal to twelve hundred, यानी कि बारह सौ। अब आपको औसत बताना है। औसत का फॉर्मूला आई होप आप सभी लोगों को पता होगा। औसत is equal to आपका होता है परिणामों का योग, परिणाम का योग कितना है बारह सौ एंड परिणामों की संख्या कितनी है पचास। ओके, अब आप इसको सिंपली इसको कट कर लीजिए, ज़ीरो से आपका ज़ीरो कट हो गया। जो डिवाइड करने का जो भी आपका आंसर आएगा वही करेक्ट होगा। फाइव टू ज़ा टेन एंड फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, यानी कि जो आपका करेक्ट ऑप्शन होगा दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उम्मीद है अगर ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आप इस तरीके से इसको सॉल्व करिएगा। ओके, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के मैंने एवरेज के क्वेश्चन आपको कराए, आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो। डिफरेंट टाइप्स के भी क्वेश्चन हमने डाले हुए हैं। ओके, कोशिश हमारी यही है कि जितने भी आपके टॉपिक हैं सारे के सारे कवर हो जाएं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर आपका यह रहा, हमने इसका रूट से लिया हुआ है। लास्ट ईयर जो आपका पेट का एग्जाम हुआ था वो तो आप सभी लोगों ने देखा होगा। अगर जो फर्स्ट टाइम दे रहे हैं मैं उनको बता देता हूँ, ये दोनों शिफ्टों में आपसे क्वेश्चन पूछे गए थे, एवरेज के, आइडेंटिटीज़ पे, ओके, स्क्वायर रूट्स पे पूछे गए थे, प्रॉफिट लॉस पे पूछे गए थे, ओके, एंड सिंपल सी सिंप्लीफिकेशन पे भी पूछे गए थे। यही टॉपिक थे दोनों शिफ्टों में जो क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे, तो उसी बेसिस पे आपको ये प्रोवाइड किए जा रहे हैं वीडियो। ओके, काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। मेरी कोशिश यही है कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहे एग्जाम में। ओके, तो क्वेश्चन आपका है, तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के मैंने क्वेश्चन लिए हुए। ओके, सिंपल क्वेश्चन तो आई होप सभी लोग कर ही लेंगे, थोड़े से टफ क्वेश्चन हो, माइंड लगाना पड़े, ऐसे क्वेश्चन मैंने लिए हुए हैं। तो देखो क्वेश्चन आपका है, स्क्वायर रूट का साइन है, फिर उसके अंदर square root twenty five hundred plus square root nine sixty one is equal to question mark whole square. Question mark के प्लेस पे क्या वैल्यू आएगा वो आपको बताना है। सबसे पहले हम स्क्वायर रूट्स को सॉल्व करेंगे। ओके, मैंने पहले आपको ऑलरेडी बता ही दिया था, आप ट्वेंटी तक अपने ट्वेंटी थर्टी तक आप अपने स्क्वायर स्क्वायर रूट्स को याद करके जाइए, जिससे कि एग्जाम में आपका टाइम कम वेस्ट हो। ओके, तो क्वेश्चन आपका गिवन था स्क्वायर रूट और स्क्वायर रूट्स के अंदर उनकी वैल्यूज़ गिवन है। ये नाइन सिक्सटी वन है और ये आपका ट्वेंटी फाइव हंड्रेड है। ओके, इन वैल्यूज़ को देख के आपको पता लग ही गया होगा कौन सी वैल्यू किसका स्क्वायर रूट होती है। तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड होता है, फिफ्टी का होता है, मैं डायरेक्ट यहाँ पे फिफ्टी लिख रहा हूँ, और नाइन सिक्सटी वन आपका थर्टी वन का होता है, राइट। अब ये ओवरऑल इसका रूट्स में चल रहे थे तो आपका हो जाएगा ये एटी वन। ओके, एटी वन यानी कि नाइन का हो गया। ओके, ऑप्शन में आप नाइन को टिक मत कर दीजिएगा। ओके, बिकॉज आपसे क्या पूछा गया है, क्वेश्चन मार्क का स्क्वायर, तो ये किसके स्क्वायर के इक्वल होगी वैल्यू, तो आप क्या लिखोगे, तो ये जो नाइन है वो आपका थ्री का स्क्वायर है, यानी कि हम बोल सकते हैं क्वेश्चन मार्क के प्लेस पे जो वैल्यू आएगा वो आपका थ्री आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, last question, five question. Okay, ये आज के सेशन का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, फिर इसके बाद कंप्लीट करेंगे अपने सेशन को। ओके, उम्मीद है आप सभी के पेपर अच्छी तरीके से होगा। एंड क्वेश्चन फाइव को सॉल्व करते हैं। कितने वर्षों में बारह परसेंट वार्षिक दर से तीन हज़ार रुपये का साधारण ब्याज एक हज़ार अस्सी रुपये हो जाएगा। ओके, कितने समय में हो जाएगा, आपसे टाइम पूछा गया। तो गिवन पार्ट देखो क्या क्या है। आर आपको गिवन है, आर आपको गिवन है ट्वेल्व परसेंट। ओके, मुझे समझाने में आपको टाइम लग रहा है, एग्जाम में आपको इतना बेसिक से करना नहीं है, जल्दी जल्दी से आप अपनी कैलकुलेशन को फिनिश कर सकते हो। पी आपको थ्री हंड्रेड गिवन है, ठीक है, और ब्याज कितना हो जाता है उसका मतलब simple interest S I, S I कितना दे रखा है उसने, एक हज़ार अस्सी रुपये। ओके, आपसे टाइम पूछा गया कितने समय में आपका हो जाता है। ये बेसिक सा क्वेश्चन है, उम्मीद है सभी लोग इसको कर लेंगे। ओके, ये मैंने क्वेश्चन इसलिए मोस्टली आपके ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। और जो आपका रेलवे का जो ग्रुप डी का एग्जाम हुआ था, सिमिलर ऐसे ही क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। मैथ सिमिलर हर एक एग्जाम में सेम ही रहता है, थोड़ा बहुत चेंज होता है। Okay, P R T upon hundred आपसे टी पूछा गया तो हम यहाँ से टी का वैल्यू निकालने की पूरी कोशिश करेंगे। तो S I multiply hundred, okay, upon P multiply R is equal to आपका रह गया टी। अब जो आपको गिवन वैल्यूज थी आप यहाँ रख दीजिए और आपका आंसर आ जाएगा। तो देखो एस आई कितना था उसमें एक हज़ार अस्सी रुपये मल्टीप्लाई हंड्रेड, प्रिंसिपल आपको गिवन था कितना थ्री थाउजेंड, मल्टीप्लाई आर आपको गिवन है ट्वेल्व एंड टी। अब देखो थ्री जीरो से थ्री जीरो कैंसिल कर लो, one two three, three zero से थ्री जीरो कैंसिल हो गया। ओके, नेक्स्ट अब क्या करोगे आप, थ्री से इसको थर्टी सिक्स टाइम कट कर लो, थ्री से थर्टी सिक्स टाइम कट हो गया। ओके, नाउ अब ट्वेल्व से आपका ये कट हो जाएगा थ्री टाइम, तो आपका क्या बचा, टाइम बचा आपका थ्री, तो तीन वर्ष लगेंगे इसको। तो जो आपका करेक्ट ऑप्शन होगा दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ओके, आई होप आपको समझ आ गया होगा। हमारी कोशिश यही है डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के आपको क्वेश्चन कराए जाएं, जिससे कि आपके जितने भी टॉपिक हैं सारे कवर हों। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और नए क्वेश्चंस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद and wait for the next video.